नमस्ते दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज हमारे पास में है Bolero Neo और ये इसकी चाबी है। ये Bolero Neo का टॉप मॉडल है, ऑप्शनल है उसमें भी। और ये तीन बटन्स आते हैं इसमें, लॉक, अनलॉक और एक बार ये लाइट के लिए बीच में दिया हुआ है। और फ्लिप की है ये, जो कि टिपिकल आप देखेंगे तो ज़्यादातर महिंद्रा की आजकल गाड़ियों में यही वाली की आ रही है। नया वाला लोगो है सामने, डीआरएल भी आ गया है। हालांकि लाइट्स अभी भी हेलोजन है। बोलेरो नाम को ये अपने उस पर चल रही है, अपने पगडंडी पे। नीचे फॉग लैम्प ज़रूर देखने को मिलेगा, हेलोजन में ही है ऑब्वियसली। और कोई कॉर्नरिंग वगैरह का फीचर यहाँ पे आप एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। पंद्रह इंच के अलॉय व्हील्स हैं, सिल्वर कलर में है। थोड़ा सा मतलब हो सकता है कि किसी किसी को पसंद आए, किसी को ना आए। और ये टायर प्रोफाइल है दो सौ पंद्रह पचहत्तर आर पंद्रह की। और अपोलो के टायर्स हैं, मोटे टायर दिए गए हैं यहाँ पे। जो टायर प्रोफाइल है काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो आपको राइड क्वालिटी अच्छी मिलने वाली है, नो डाउट। और जो इंडिकेटर है टॉप मॉडल में भी यहाँ पे फेंडर पे दिया गया है, और भी हम पे दे सकते थे यहाँ पे। और पूरी गाड़ी में आप देखेंगे ना तो कुछ आपको ऐसा लगेगा कि कुछ आफ्टर मार्केट एसेसरीज लगी हुई है। वो सारा जो है N10 Optional की वो किट है, कंपनी से ही मिलती है। जैसे कि ये स्टेपनी कवर हो गया, या फिर पीछे फुटरेस्ट जो चढ़ने के लिए फुटस्टेप दिया हुआ है, और रियर कैमरा, पार्किंग सेंसर्स, ये सारा कुछ उस N10 Optional में आपको मिलता है। और फिलहाल बात करें तो इसमें आता है 1.5 लीटर का डीजल इंजन, जो कि तीन सिलेंडर का इंजन है। और ये प्रोड्यूस करता है हंड्रेड बी एच पी और दो सौ साठ एन एम का टॉर्क। यहाँ N10 का बैज आप पीछे देख लीजिए। तो ये जो है ना काफ़ी एक तरह से अच्छा पावर फिगर देता है आपको, और अच्छी माइलेज भी निकाल करके ये इंजन दे देता है। उसके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। और फिलहाल ये देखिए जो रूफ रेल्स लगी हुई हैं, ये भी उसी एसेसरी की पार्ट हैं जो कि N10 Optional में आपको देखने को मिलेंगी। तेरह लाख सत्तर हज़ार रुपये इसके लिए पे करना होता है हमारे एरिया में ऑन रोड। आप अपने नज़दीकी महिंद्रा शोरूम पे कॉल करके या जा करके डिटेल्स जान सकते हैं। तो फ़िलहाल अंदर चलते हैं, कोई भी कीलेस एंट्री वगैरह नहीं है। अंदर जो प्ला, प्लास्टिक क्वालिटी वगैरह है वो कि बहुत ही ज़्यादा एवरेज है। जो नॉर्मल बोलेरो आती है उसी प्रकार की है। बेज कलर में है तो गंदी ज़्यादा जल्दी नहीं होगी, और लेकिन पूरा ही पूरा सॉफ्ट टच तो कहीं नहीं है, सारे हार्ड प्लास्टिक्स लगा करके दिए हुए हैं पूरे केबिन में। और चाहे स्टीयरिंग की हम अगर बात करें तो देखिए नया वाला लोगो ज़रूर आपको देखने को मिलेगा, ये चेंज है। और टीयूवी जो आती थी, सही बात है, बिल्कुल सही बात है, वही गाड़ी है ये, कुछ थोड़े बहुत चेंजेस करके और नाम बदला गया है, बोलेरो के नाम का यूज किया जा रहा है यहाँ पे, ताकि ये गाड़ी अच्छे नंबर्स में बोलेरो की तरफ बिके। लेकिन ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये तो भाई अब महिंद्रा वाले ही जाने। और उतनी अच्छी तो बोलेरो जो है उसका अलग ही क्रेज़ है भाई, उसका जगह कोई नहीं ले सकता है। और भी उनके कंट्रोल्स, लाइट्स वगैरह के कंट्रोल दिए हुए हैं। और यहाँ पे आप देखें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ पार्ट डिजिटल पार्ट एनालॉग में है। और जो बीच में जो छोटी सी टी एफ टी है वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। इधर भी आपको आ, बड़ी स्क्रीन मिलती है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। यहाँ पे आप देखिए फ़िलहाल सबसे पहला जो आंकड़ा दिख रहा है वो माइलेज का दिख रहा है, seventeen point nine K M P L. भाई कमाल का माइलेज है भाई।
बड़ी गाड़ी है, आ, एक तरह से सेवन सीटर कह सकते हैं आप इसे। हालांकि जो पीछे की दो सीट्स हैं वो बिल्कुल भी सेफ़ नहीं होती हैं। अब बात करें सेफ्टी की तो पहले तो देख लीजिए eight way adjustable driver seat और six way adjustable co driver seat है। और यहाँ से आप फ्यूल फिल्टर कैप खोलेंगे। और बात करें सेफ्टी की तो मुझे याद आ गया, no N cap rating yet, अभी कोई टेस्टिंग नहीं हुई एन कैप के द्वारा। और बहुत ज़्यादा उम्मीद भी मत करिएगा कि कोई ये पाँच स्टार या ऐसा कुछ लेके आने वाली गाड़ी नहीं है। दो एयरबैग्स, ABS, EBD ये ज़रूर आपको मिल जाता है। बेसिक सेफ्टी फीचर जो कि गवर्नमेंट ने आ, कर ही दिया है कि इतना तो आपको देना ही होगा, तो बोलेरो अब आपको वो दे रही है, Bolero Neo दे रही है मतलब। और यहाँ पे आगे की तरफ अगर हम बढ़ें तो इसमें अंदर आ, दो ट्रिप मीटर आपको देखने को मिलते हैं। एवरेज दिखा ही रहा था, डिस्टेंस टू एम्प्टी, है ना, इतनी सारी जो बेसिक चीज़ें हैं आप देखिए ये आपको मिल जाएगा। आपका काम चलाने वाला सारा काम इसमें कंपनी ने दे दिया है टॉप मॉडल में। सेवन इंच का ये स्क्रीन है, छः स्पीकर्स के साथ म्यूजिक सिस्टम आता है, साउंड क्वालिटी एवरेज है। और यहाँ पे जो बटन्स वगैरह हैं इनकी जो फिनिशिंग है ना, डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छा लगा यार। यहाँ भी आप अपना रेंज, अलर्ट्स, इन्फॉर्मेशन, DRL वगैरह को कैसे कैप, सारी चीज़ें इसमें भी आप काफ़ी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं और चीज़ों को मैनेज भी कर सकते हैं। तो ये है यहाँ पे दिया हुआ है। और क्रूज़ कंट्रोल यहाँ पे ज़रूर आपको देखने को मिलेगा। क्रूज़ कंट्रोल आ गया है, काफ़ी अच्छी बात है। हाईवे पे आपको चलना होगा ये गाड़ी लेकर के, आप सौ एक सौ बीस के आराम से आ, आराम से उस स्पीड पे क्रूज़ कर पाएंगे। ORVM है, मैनुअल एडजस्टेबल है। और यहाँ पे ये लाइट्स वगैरह देखिए मिलती हैं और सारी की सारी हेलोजन है। को ड्राइवर को एक वैनिटी मिरर भी मिलती है। ड्राइवर को मुझे नहीं उम्मीद है कि वो चीज़ें मिलेंगी। जी हाँ, ड्राइवर को वो नहीं मिलता है। और यहाँ पे आप देखिए तो कुछ इस तरह का रूफ लाइनर वगैरह दिखता है, ग्रे टाइप का ही कलर है, बेज वाला ही। और इस तरह का ग्लव बॉक्स है, अच्छा खासा स्पेस है ग्लव बॉक्स में, कोई कमी नहीं है स्पेस की। हैंड रेस्ट अलग अलग मिलते हैं तो किसी से झगड़ा आपका नहीं होगा, सारा लोग अपना अलग अलग हाथ रखेंगे, अच्छी बात है। गियर लीवर पूरा प्लास्टिक का है और पकड़ने में फील अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है। Five speed five speed manual gear box है और रिवर्स गियर भी आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देखें एसी के कंट्रोल्स हैं और हज़ार्ड लैम्प का स्विच भी यहाँ पे आपको सेंटर में ही मिल जाता है। तो कुछ इस तरह का डैशबोर्ड और पूरा यूनिट दिखता है इसका। और फील ठीक ठाक सी है यार। चौदह लाख रुपए के अंदर एक रियर व्हील ड्राइव वाली एसयूवी चाहिए आपको तो बहुत कम ऑप्शंस हैं, जिनमें से एक ये बढ़िया ऑप्शन है। अदरवाइज़ अगर आपको रियर व्हील ड्राइव नहीं चाहिए फिर आपके लिए गाड़ी है ही नहीं। आप क्रेटा या उस तरह की गाड़ियाँ जो फ्रंट व्हील ड्राइव वाली हैं उनमें ज़्यादा आपको कंफर्ट मिलेगा, ज़्यादा फीचर्स वगैरह मिल जाएंगे, उनमें आप जा सकते हैं। फ़िलहाल मैं संतुष्ट हूँ जिस पर्पज़ से आती है गाड़ी उससे को ये फुलफ़िल करेगी। रियर व्हील ड्राइव है तो जो रगेड टेरेंस हैं उनमें चलाने में आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं होगी, काफ़ी रगेड होता है ये प्लेटफॉर्म।
और यहाँ पे डोर्स वगैरह में अच्छी खासी वेट है, ऐसा नहीं है कि हल्की बिल्ड क्वालिटी है। और मेरे आराम से आगे बैठने के बाद भी पीछे मेरे बैठने भर का मेरे हाइट के लोग आराम से बैठ सकते हैं, इतना स्पेस दिया हुआ है। और यहाँ पे हैंड रेस्ट भी है, बीच में भी है हैंड रेस्ट। तो यहाँ पे ऑनर ने पैक करवा रखा है सीट कवर से, तो मैं उसको पैक ही रहने दूँगा, कुछ बोलूँगा नहीं यहाँ पे, आ, क्योंकि भाई सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है। और पीछे की जो दो सीट्स हैं उनमें भी अभी चलेंगे उधर। और ये पावर विंडो आपको कंट्रोल्स मिल जाता है। बाकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह के मामले में मजबूत है, ऐसा नहीं है कि कोई हल्की चीज़ है ये Bolero Neo, मजबूत गाड़ी है। लेकिन यार अगर आपको रगेड देसी एसयूवी ही चाहिए तो अपनी पुरानी वाली बोलेरो है ना, इस पर क्यों जाएंगे आप। ये मुझे कंफ्यूज गाड़ी लगती है सच बताऊं तो। ये <laughs> पीछे जो बैठेंगे उनको भी खोलने का ऑप्शन है, आप खोल के अंदर से उतर सकते हैं। यहाँ पे टूल्स वगैरह हैं और जैक वगैरह रखा हुआ है। और ये सीट ऐसे ही फोल्डेड रहने रहने वाली है ज़्यादातर टाइम, क्योंकि इसमें बैठना कोई पसंद नहीं करता है, सच्चाई यही है। और इसकी वजह से थोड़ा सा बूट स्पेस में भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना होता है। तो एक तरह से ये फाइव सीटर ही होती हैं गाड़ियाँ जिनमें ये वाली सीट होती है पीछे। हालांकि ग्रैब हैंडल वगैरह दिया हुआ है, कभी इमरजेंसी में आप बच्चों को या थोड़ी दूर की यात्रा के लिए बैठा सकते हैं। हाईवे पे तो बिल्कुल सेफ़ नहीं है, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। ये कारपेट वगैरह ठीक ठाक क्वालिटी का है, जिस प्राइस पे और जिस सेगमेंट में गाड़ी आती है बहुत ज़्यादा आपको एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए। और पार्किंग कैमरा और दो पार्किंग सेंसर्स पीछे मिलते हैं और आपको चढ़ने के लिए फुटस्टेप दिया हुआ है। और ये इस तरह से इसका डोर है, काफ़ी हैवी है पीछे व्हील स्टेपनी के होने की वजह से। तो ये इसका काफ़ी जो बेहतरीन लुक है वो आप चेकआउट करिए। अगर आप पूछेंगे कि क्या मैं ये रिकमेंड करता हूँ, तो जी हाँ, अगर आपको बहुत ज़्यादा इसकी लुक वगैरह सब पसंद है तो आप बिल्कुल इस गाड़ी के लिए जा सकते हैं, कोई इसमें कमी नहीं है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों Bolero Neo के बारे में इतना ही बताना था। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Instagram आईडी अभी स्क्रीन पे है, वहाँ भी आप हमें मैसेज करके और पूछ सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्या आप Bolero Neo खरीदेंगे या कोई और गाड़ी इस बजट में, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।